जैसे जैसे इंडियन टुविलर मार्किट में एलेक्टरिक स्कूटर और एलेक्टरिक बैक मेंस्ट्रीम होता जा रहे हैं वैसे वैसे उन्हें मिलने वाले फीचर्स और स्पेसिफिकेशन अफॉरडबल होते जा रहे हैं और ऐसा होना जरूरी इसलिए भी है क्योंकि फीचर जो है वो इलेक्रिक का ही है तो अगर आप इस दिवाली पर कोई इलेक्रिक स्कूटर खरीदने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी फाइद मन्त होने वाला है क्योंकि हम बात करेंगे आसे पाँच इलेक्रिक स्कूटर के बारे में जने इस दिवाली पर खरीदना आपके लिए एक बेटर डील साबित हो सकता है तो वीडियो के एंट तक जरूर देखिए अगर वरना आप काफी कुछ मिस कर सकते हैं पर उससे पहले चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिए था कि हरे वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे सबसे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि हम इस वीडियो में जो भी स्कूटर के बारे में बात करने वाले की टॉप स्पीड जो होगी 25 किलोमेटर पर और की मतला वको कोई भी ड्राइविंग लाइसेंस और रखने की ज़रूरत नहीं होगी उन्हें चलाने के लिए तो बढ़ते नंबर फाइव की तरफ वह है हिरो उलेक्रिक फ्लैश की डिजाइन की बात करने तो ये काफी स्टै से मोटर जो की पावर्ड होगी 48 वोल्ट 28 AH बैटरी से जो की एक लॉंग रिंच प्रवाइट कराती है 65 किलोमेटर ऑन सिंगल चार्ज हिरो लेक्रिक फ्लैश के अगर वेरेंट्स की बात करे तो उसमें आपको दो वेरेंट्स देखने को मिलेंग ही रियो लस्ट्रिक फ्लैश एले ही रएट्रोस Finnish बैटरी देखने को मिल रही है वो एक्चल में उतनी नहीं है वहीं compare करें इसे लीथियमायन से तो वो बहुत अच्छे से communicate कर पाती है इस system के साथ में और जो बैटरी आपको देखती है वो एक्चल में उतनी ही होती है लीथियमायन का weight भी कम होता है life cycle भी ज्यादा होती है और charging time भी बिल्कुल आदा होता है compare करें लेड एसिट से तो ग्यान की बात है काफी हो गई तो अब बढ़ते हैस लिस्ट में आने वाले scooter no.4 की तरफ तो वह है Okinawa R30 प्राइस कंपेरिटिवली थोड़ी ज्यादा होने वाली अगर से compare करें अधर स्कूटर के साथ में पर अगर इसके features की बात करेंगे तो यह जिस्टिफाई करेगा से इसमें आपको 26 AH 48V detachable lithium-ion battery देखने को मिलेगी Yes, detachable battery इसमें आपको flexibility मिलेगी कि आप scooter को कहीं भी पार्क करके अपने battery को निकाल करके कहीं भी चार्ज कर सकते है 250W BLDC motor which provides it a 60 km of range इसमें आपको charging time 4 to 5 hours का मिलने वाला है AutoCut charging function के साथ में E-ABS, electronic assist braking system, electronic assist braking system आपको ये feature देखने को मिलेगा during braking आपके energy losses हैं वो थोड़े कम होंगे और जिसके बदले में कुछ battery आपकी charge हो जाएगी seat open with remote, hazard function और बाकी सारे functions जो आपको usually एक scooter में देखने को मिल जाते हैं इसमें आपको warranty तीन साल की मिलेगी motor पर भी और battery पर भी तो ये जो इसका तीन साल का warranty package मिलने वाला है वो काफी सही है क्योंकि most of the scooters आपको battery पर और motor पर तीन साल की warranty देखने को नहीं मिलती तो यही था Okinawa R30 के बारे में सब कुछ अब बढ़ते हैं लिस्ट में आने वाले scooter number 3 की तरफ तो वो again Okinawa का एक दूसरा scooter है Okinawa light Okinawa light के जो features है वो बिलकुल सेम होने वाले है Okinawa R30 के जैसे like front में disc brake and rear में drum brake, push start stop button, keyless entry और same battery, same motor, same performance और same ही charging time बस इन दोनों में जो difference होने वाला है वो होने वाला है इनके prices और design को लेकर के, prices जो है 63,990 और इसका design है वो premium looking retro design दिया हुआ है इसमें आपको projector headlamps with DRL देखने को मिलेगी और आपको इसमे color information panel देखने को मिलेगा हमने इस scooter को वीडियो में इसलिए cover किया है क्योंकि Okinawa scooters पर अभी एक offer शल रहा है 24 October से लेकर के 15 November तक जिसके चलते हर एक booking पर आपको मिलेंगे 6,000 रुपीज के gift vouchers और एक lucky draw contest भी चल रहा है जिसके चलते 10 lucky customers जीत सकते हैं Okinawa R30 तो ज्यादा जान करें की लिए आप description में दी ओए link को चेक कर सकते हैं और इसकी जो warranty है वो भी Okinawa R30 की तरह सेम होने वाली है तीन साल की तो बढ़ते हैस लिस्ट में आने वाले scooter number 2 की तरफ तो वह है गेमपाई rider गेमपाई rider के डिजाइन है वो काफी समेल है Okinawa R30 की तरह बस जो difference है वो है इसकी seat के बीचे backrest और इसमें आपको मिलने वाला है anti-theft alarm, keyless entry, LED headlights, USB charging port, detachable battery तो यह तो थे इसके सारे के सारे features अब बात करते हैं इसमें मिलने वाले specifications की है specification में आपको मिलने वाली है 48V, 24Ah lithium-ion battery जो की साथ में होगी 250W BLDC hub motor के साथ में जिससे की आपको range मिलेगी 90 km की, 90 km की range काफी ज्यादा होती है अगर इसके battery pack को देखें warranty भी इसकी काफी same होने वाली है, Okinawa R30 की तरह तीन साल की और इसकी जो price है वो है 60,000 अगर इसकी range को देखें तो यह 60,000 की जो price है वो justify करती है तो इसके बात बढ़ते हैं इस list में आने वाले scooter number 1 की तरफ तो वो है रफतार Electrica रफतार Electrica की looks की बात करें तो वो काफी समिलर है Westpac के आने वाले scooters की तरह इसमें आपको मिलने वाला है 60V VRLA battery, VRLA stands for valve regulated lead acid battery यह बहले ही एक lead acid battery है पर इसकी price जो की मैं आपको बताऊँगा देख तो गए ठीक है और इसमें मिलेगी आपको 250W BLDC hub motor जो की आपको एक range provide कराती है 100 km की जो की इस list में मिलने वाले range से सबसे ज्यादा है तो इस list में इस scooter के number 1 आने की वज़ा है इसकी pricing जो की यह 48,540 रुपीज जो की काफी सही है और काफी सस्ती है compare करें इस list में आने वाले other scooters से और इसकी range 100 km की तो भी बड़ी वजा है तो यह तो इस list में आने वाले पांच स्कूटर वैसे आज के सिनारियो को देखे तो तीन फेक्टर सबसे ज्यादे इंपोर्डेंट होते हैं स्कूटर्स खरीचते टाइम पर वह है PRC प्राइज रेंज एंड चार्जिंग ताइम तो इन तीनो सब्सक्राइब करें और वीडियो को देखने के लिए मैं मिलता हूं आपसे एक नई वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई